आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ यह क्या होता है ग्लास है वह होता है Amorphous Solid ऑर जो हमारे Glass है उसको हम सूर्वर कूल ुकूट्ड़ कहते है ऐसा कहते है क्योंकि होता तो solid है पर यह जैसे हमारे Window P ž note होते है तो नेखा होता है कि वह नीचे से थेक हो जाते है तो इस वज़े से क्योंकि जो ग्लास है वो धीरे धीरे नीचे आके डेपोजिट होता है मतलब फ्लो करता है इसलिए उसे कहते हैं सूपर कूल लिक्विड जो हमारा अब आप्षिन पर आते हैं अब सेक्किन अप्षिन देखते हैं जो हमारा सेक्न कहा रहा है वो भी बिल्कूल सही है क्योंकि ग्लास हमारा अमोलफर सॉलिड है और अमोल्फर सॉलिड का कोई भी डेफिनेट मेलफिक पाउन नहीं होता है तो इस statement is also true तो अब हम आते हैं option 3 पे option 3 के according arrangement of silicate unit in glass is similar to that in liquid state तो ये भी हमारा सही है क्योंकि अभी हमने देखा super cool liquid अब हम आते हैं option 4 पे glass has regular crystalline arrangement and hence exist as solid तो अभी हमने देखा कि जो हमारा glass है वो amorphous solid है ना कि crystalline तो ये statement जो हमारी बिल्कुल false हो गई so जो option 4 है वो हमारा गलत है पर हमारा सही answer है so this is the correct option so this was the explanation thank you